बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। काफ़ी देर से कोशिश कर रही थी ये वीडियो बनाने के लिए और हिम्मत नहीं हो रही थी, लेकिन हिम्मत तो करनी पड़ती है ना जब बात सही और गलत की हो तो। चंद लोग हैं जो सही पर बात करें, मुझे पता है आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे, आप लोगों के जो हैं हर इंसान की अपनी सोच होती है, लेकिन बोलना ज़रूरी है, समटाइम्स बोलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब तक जो भी दरिंदे मीनार पाकिस्तान वाक़े पर जो ज़्यादती का निशाना बनाने वाले अपने दरिंदे भाइयों को सपोर्ट कर रहे हैं, डिफेंड करने की नाकाम कोशिशें कर रहे हैं, उनके लिए इस वक्त डूब मरने का मकाम है। क्यों डूब मरने का मकाम है? देखें जी, पुलिस ने गिरफ़्तारियाँ की हैं और ऐसे मुलज़िमान को गिरफ़्तार किया है जिनके पास से, मुलज़िमान के पास से जो आ, कुछ वीडियोस बरामद हुई हैं जो देखने के काबिल नहीं हैं। यूट्यूब की पॉलिसी ना होती तो डेफ़िनेटली मैं ये वीडियो आप लोगों को बड़ी स्क्रीन पे दिखाती। और जो लोग विक्टिम ब्लेमिंग करते हैं, जो लोग कहते हैं, बहुत सारी बातें निकाल लेते हैं ना, हम अपने आप को खुश करने के लिए, दिमाग को खुश करने के लिए अपने मुताबिक जो है वो बहुत सारी चीज़ों को डिफेंड करते हैं। इस वीडियो को देखकर अल्लाह की कसम मेरी रूह कांप गई, झूठ नहीं बोल रही, झूठ बोलूँ तो अल्लाह ताला अगला लम्हा नसीब ना करे। काफ़ी देर तक रोती रही, सोच रही थी कि किसको समझा रही हूँ, किन को बोल रही हूँ, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी मौजूद हैं मेरे पास जो सही और गलत का फ़ैसला और फ़र्क जानते हैं। यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रही हूँ मैं आपको ये वीडियो। वीडियो आपको नज़र आ रही है तो आप इसमें देख सकते हैं कि किस तरह से उस लड़की के कपड़े फाड़े जा रहे हैं, उसके जिस्म के कौन से हिस्सों पर हाथ लगाया जा रहा है, किस तरह से वो चीख रही है, चीखे जा रही है, उसकी बॉडी को नोचा जा रहा है, किस तरह से वो चीख रही है। कुछ लोग मदद करने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी माओं को सलाम जो सही और गलत में फ़र्क जानते हैं, उन बेगैरतों की तरह नहीं जो बैठ के कहते हैं कि फ़्लाइंग किस कर रही थी और फ़्लाइंग किस जो है मर्द को ये कहती है कि आकर उसके कपड़े फाड़ दो। ये आप देख सकते हैं किस तरह से उसके कपड़े फाड़े गए। मेरे हाथ कांप रहे हैं, उसकी कमीज़ जो है वो पूरी फाड़ दी गई। इस चीज़ की क्या जस्टिफिकेशन है आप लोगों के पास? इसको किस तरह से डिफेंड करेंगे? कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। इस वीडियो को देखकर मैंने अपने इंस्टा पर ये शेयर कर दी है, जाकर देखें। और अगर इंसानियत थोड़ी सी बाकी है, विक्टिम ब्लेमिंग छोड़ दें। बहुत सारे मेरे बहन भाई यूट्यूब पर कुछ व्यूज़ के लिए उस लड़की के कपड़े तो उन 400 दरिंदों में से कुछ लोगों ने फाड़े, हम तो यहाँ पे बैठकर उसके कपड़े रोज़ फाड़ रहे हैं, उसकी रूह को चीर रहे हैं। आप सोच रहे होंगे मेरा थंबनेल ऐसा क्यों है। दो दिन से मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ सही और गलत। आयशा का करेक्टर कैसा है, आयशा ने क्या व्यूज़ के लिए या टिकटॉक पर फेमस होने के लिए, कौन सी लड़की फेमस होने के लिए अपने कपड़े फटवा देती है? कौन सी लड़की, आप सबके घर में माँ बहनें हैं, उनसे पूछें कौन सी औरत जो होती है उसके सारे कपड़े फट गए हैं, वो नंगी हुई हुई है। कौन सी औरत पूरे मजमे के सामने नंगी होना पसंद करती है? विक्टिम ब्लेमिंग सिर्फ इस केस में नहीं है कि इस केस में हम विक्टिम ब्लेमिंग की बात करें। मोटरवे का केस देख लें, वहाँ पर जो है कह दिया जाता है पुलिस के आला हुक्मरान की जानिब से, आला अफसरों की जानिब से कि उसको नहीं निकलना चाहिए था रात के उस वक्त, उसको पेट्रोल चेक करके निकलना चाहिए था। रिक्शे में जो लड़की के साथ वाक़या हुआ, रिक्शे में सफ़र नहीं करना चाहिए, शलवार कमीज़ भी नहीं पहनना चाहिए, दुपट्टा भी था। किस तरह से एक दरिंदा आया, आकर उसको किस करके चला गया। अच्छा, कब्र में भी जो है वो कफन पहन के अकेले नहीं लेटना चाहिए, क्योंकि कब्र में भी आप कुछ मर्दों को इस तरह से अट्रैक्ट कर सकते हैं कि वो मर्द कब्र से निकाल के कफन में आपके साथ जो है जिनसी ज़्यादती करके कफन भी फेंक के चले जाएं। आप छः महीने के भी अगर होंगे, आपने डायपर पहना हुआ है, वो भी अट्रैक्ट कर रहे हैं मर्दों को, वो छः महीने की बच्चियों के साथ जिनसी ज़्यादती कर देते हैं। सही, ज़ैनब का केस हो, noormukaddam का केस हो, मरना क्यों पड़ता है इंसान को इंसाफ के लिए? विक्टिम ब्लेमिंग कब बंद करेंगे? किसी भी माशरे में, किसी भी मुहज़्ज़ब माशरे में औरत के कपड़े इस तरह से फाड़ना सरासर एक बहुत बड़ा संगीन जुर्म है, गुनाह है। और अगर पाकिस्तान की बात करें तो इसकी सज़ा सज़ाए मौत है। इस वीडियो को देखने के बाद मेरी रूह अंदर तक कांप गई है। मैं आयशा के बारे में नहीं सोच रही। आयशा के साथ जो हुआ, हम विक्टिम ब्लेमिंग किस तरह से कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं कि आयशा ने बहुत सारे लोगों को बुलाया, ठीक है। आप मुझे एक बात बताएं कि जब हम ड्रामे देखते हैं, बहुत सारे फिल्में देखते हैं पाकिस्तान की, अजीबो गरीब कपड़े पहने होते हैं और चिपक रहे होते हैं, बड़े गंदे तरीके से चीज़ें, बड़ी अजीबो गरीब चीज़ें हो रही होती हैं। और जब वो सेलिब्रिटीज़ बाहर जाती हैं तो क्या हम उनको मारते हैं, उनके कपड़े फाड़ देते हैं? वो भी तो फेम के लिए छोटे छोटे कपड़े पहनते हैं, हम उनको बड़ा पसंद करते हैं। वो फेम के लिए ड्रामों में बड़े अजीबो गरीब किस्म के रोल करते हैं, फिल्मों में करते हैं। एक औरत जब आपको कह देती है कि नहीं, तो इन 400 मर्दों को किसने दे दी इजाज़त कि आप उनके कपड़े फाड़ें? वीडियो फिर मेरे ख्याल में आप लोगों को दिखा देती हूँ, शायद आप लोगों को ये अजीब नहीं लग रहा, एक दफ़ा फिर देख लें।
वो लड़की चीख रही है, मेरे हाथ कांप रहे हैं अभी भी, वो लड़की चीख रही है। किस तरह से जिसका जहाँ पे हाथ लग रहा है हाथ लगा रहा है, उसके कपड़े फाड़ रहा है, उसकी कमीज़ फाड़ दी, उसको नंगा कर दिया, उसको नोच रहे हैं। ये दरिंदे नहीं हैं, इनको सपोर्ट करने वाले क्या इन जैसे नहीं हैं? इस लड़की के इस मामले, एफआईआर तो इस मामले पे दर्ज की गई है ना, तो इस पर बात करें ना। ये ये जो दरिंदे हैं ना, जो इस वक्त इसके साथ ऐसा कर रहे हैं, मैं मुझे महसूस हो रहा है मेरे साथ भी ऐसा हो रहा है। मेरी बहन, मेरी बेटी, मेरी माँ, कोई भी महफूज नहीं है इस मुल्क में। सब कुछ फाड़ दिया, सब कुछ। चीखने का मतलब है नहीं का मतलब है नहीं। हम जिस मुल्क में रहते हैं उस मुल्क में अगर कोई जिस्म बेचने वाली औरत भी कह देती है नहीं, तो नहीं का मतलब है नहीं, नहीं चाहती अपना जिस्म बेचना, नहीं चाहती अपने कपड़े फटवाना, नहीं चाहती। कौन सा फेम, क्या चीज? हम इन 400 दरिंदों को जस्टिफाई कर रहे हैं बैठ के, कुछ व्यूज के लिए, कुछ पैसों के लिए, कुछ फॉलोअर्स के लिए। मैं इतने दिन से अपनी नॉर्मल थंबनेल लगा रही हूँ, किसी को इंटरेस्ट नहीं है, सबको इंटरेस्ट है जिस थंबनेल में इस लड़की के बारे में गंद हो, ये लड़की बहुत बुरी है, ये लड़की बहुत गंदी है, ये लड़की दुनिया की सबसे गंदी लड़की है। क्या फिर भी जस्टिफाई होता है कि 400 मर्द पूरी की पूरी माशरे के सामने उसके कपड़े फाड़ रहे हैं? मुझे सिर्फ एक बार बता दें क्या जस्टिफिकेशन है कपड़े फाड़ने की? मुझे ये आयशा नज़र नहीं आ रही, मुझे अपने मुल्क की हर लड़की नज़र आ रही है। बुरके में लड़की थी, वीडियो हमने देखी है, उसमें क्या कसूर था उस लड़की का? वो तो जा रही थी, बुरके में भी महफूज नहीं है। मैंने आपको सब बता दिया है, औरत होना जुर्म है। अगर जुर्म है, ये जितने भी लोग बैठकर गंद उछाल रहे हैं, उछाल रहे हैं, इस पर बात करें ना, इस इस मैटर पे बात करें कि उस लड़की के साथ 400 दरिंदों ने हैवानियत की, आप लोग ट्रैक से क्यों उतर रहे हैं? आप लोग को लगता है कि अगर उसकी गलती है उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाएं। इस वक्त एफआईआर दर्ज हुई हुई है कि इन 400 दरिंदों को पकड़ना है, जो कि पुलिस अपना काम कर रही है, रियासत अपना काम कर रही है। इन दरिंदों की वीडियोस बाहर आना शुरू हो गई हैं और ऐसी ऐसी वीडियो आ रही है कि मैं सोच रही हूँ कि क्या मैं औरत हूँ, मेरे मेरे औरत होना जुर्म है, मैं घर से बाहर कैसे निकलूंगी? कहीं ना कहीं ये 400 दरिंदे तो मौजूद हैं ही हैं इस Lahore शहर में, लेकिन जो हज़ारों लोग इनको सपोर्ट कर रहे हैं वो भी तो इन्हीं दरिंदों की तरह है ना। हम मुद्दे से हट रहे हैं, मुद्दा ये नहीं है उसने फ्लाइंग किस की। इतनी तहजीब याफ्ता माशरा है हमारा, कभी कह दिया जाता है कि मर्द रोबोट नहीं, तो मर्द अपनी उन चीज़ों पर क्यों काबू नहीं पाता जिनकी वजह से उसको गुनाह करना पड़ता है? अगर उसकी वो चीज़ें उसको इतना ही परेशान कर रही हैं तो काट के फेंक देने चाहिए इस तरह के माशरों में जहां पर कोई औरत महफूज नहीं है।
बात आयशा की नहीं हो रही, आपकी छः महीने की लड़की महफूज नहीं है, आपकी बुरके वाली औरत महफूज नहीं है, एक माँ को उसके बच्चों के सामने दरिंदों की तरह उसके साथ जिनसी ज़्यादती करके फेंक दिया जाता है, वो भी महफूज नहीं है। कोई बूढ़ी औरत महफूज नहीं है, कोई बच्ची आपके माशरे में महफूज नहीं है, कोई रिक्शे में जा रही है वो महफूज नहीं है, कोई बुरके में जा रही है वो महफूज नहीं है। कौन महफूज है? अब क्या जस्टिफिकेशंस देंगे? कपड़े ऐसे नहीं पहने अपने दिल की तसल्ली को दे देते हैं, कपड़े ऐसे नहीं पहने। आपको क्या लगता है कि एक औरत अगर नंगी भी जा रही है, उसने छोटे कपड़े पहने हुए हैं, आप जाकर उसके साथ जिनसी ज़्यादती कर देंगे, आप जाकर उसके कपड़े फाड़ देंगे? यह हक आपको किसने दिया? मेरे पास कोई जवाब नहीं आज। आज मेरा दिल खुदा की कसम टूट गया है, मुझे इतनी तकलीफ हो रही है उस लड़की के साथ जो हुआ। मैं अपने आप को रख रही हूँ, मैं अपनी बहन को रख रही हूँ, मैं अपनी बेटी को रख रही हूँ, मैं अप, अपनी हर हर पाकिस्तान की औरत को रख रही हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद जब एक औरत कह रही है नहीं, तो ये 400 दरिंदों को जो 4000 लोग सपोर्ट करके कह रहे हैं लड़की का कसूर था, लड़की का कसूर था, किस किस लड़की को आप कसूरवार ठहराएंगे? हम तो उस माशरे में रहते हैं जहां पर छः महीने की लड़की के साथ जो है जिनसी ज़्यादती कर दी जाती है, उसने डायपर पहना होता है, आप लोग बोलते हैं कि उसका कसूर है। शर्म आती है मुझे अपने औरत होने पर, किस तरह से औरतें इस वक्त किस तरह से गलत को सपोर्ट कर रही हैं और आप लोग किस तरह से सही और गलत की पहचान नहीं कर रहे। ये वीडियो आप एक दफ़ा फिर जाकर मेरे इंस्टा पे देख लीजिएगा, इसमें भी कुछ लोग जो हैं वो गलतियां निकालेंगे। कौन सी औरत, कौन सी जिस्म फरोश औरत भी ये चाहेगी कि उसके कपड़े इस तरह से फाड़ दिए जाएं? शायद आप लोगों को इंसान की चीखें सुनाई देना बंद हो गई हैं, आप लोगों के अंदर इंसानियत की कमी है। आप लोग बोलते हैं कि इकरारुल हसन कितना गलत है, आपने इकरारुल हसन को इतना बुरा भला कहा। इकरारुल हसन में इंसानियत है, उसने जाके इस लड़की के साथ रोज जिनसी ज़्यादती जिस तरह से हम कर रहे हैं ना, उसने नहीं की, उसने हाथ रखा है सर पे। अपनी माँ, बहन, बेटी, अपनी किसी फैमिली मेंबर को रखकर सोचे इस जगह, उसने सर पर हाथ रखा है। हम लोग क्या कर रहे हैं, रोज उसकी चार हजार साल पहले की चीजें निकाल रहे हैं, गड़े मुर्दे उखाड़े जा रहे हैं, क्योंकि हम अपने दिमाग में बना चुके हैं कि गलती उसकी है, वो तो टिकटॉकर है। टिकटॉकर होना गुनाह है? अगर आपके मुल्क में टिकटॉकर होना गुनाह है तो आपके मुल्क के कानून कवानीन, आपके मुल्क के वज़ीर आज़म उसको बंद क्यों नहीं कर देते?
उसको बंद कर दें। अगर आपको लगता है कि टिकटॉकर जो हैं वो अपना जिस्म बेच रही हैं, कौन सी टिकटॉकर अपना जिस्म बेच रही है? यहाँ पे तो हम बात करें कि जो जिस्म बेचने वाली औरत है वो कह दे कि नहीं करना मेरे साथ, तो हमारे मुल्क का कानून उसको तहफ़्फ़ुज़ देता है कि अगर ये जिस्म भी बेचती है, अगर आज ये नहीं बेचना चाहती अपना जिस्म, कह देती है नो, तो इट मीन्स नो। ये जो इफ एंड बट कर रहे हैं ना लोग बैठ के, जो रोज़ उस लड़की के साथ जिनसी ज़्यादती कर रहे हैं, उनको शर्म करनी चाहिए। हमारा कानून, हमारा मुल्क इस वक्त साथ खड़ा हुआ है विक्टिम के। खुदा का खौफ करें, विक्टिम ब्लेमिंग करना बंद कर दें। किसने पास्ट में क्या किया, किसने क्या करने गई थी, वो जो है गार्ड की रिकॉर्डिंग सामने आ गई, गार्ड ने कहा मैंने मना कर दिया, ऐसा नहीं है। आप लोग वहां पर तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम हुए, आपके गार्ड्स फ्लॉप हुए। मीनार पाकिस्तान की इंतज़ामिया तहफ़्फ़ुज़ देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही है। मुतअद्दिद वीडियोज़ आई हैं, इसके अलावा भी मीनार पाकिस्तान में ये सब कुछ हुआ। आप क्यों नहीं मानते कि गलती जो है किसकी है किसकी नहीं है? आप विक्टिम ब्लेमिंग क्यों कर रहे हैं? noormukaddam मर गई, आप कहते हैं कि जी noormukaddam कौन सी पारसा थी? वो पारसा नहीं थी, लेकिन किस किताब में उसको मारने का हुक्म है? कौन सी किताब में अगर मायरा ज़ुल्फ़िकार पारसा नहीं है, noormukaddam पारसा नहीं है, वो बेचारी मासूम सी लड़की जो कि कब्र में सो रही है वो भी पारसा नहीं है, फिर भी किसने हक दिया कि आप जाके उनको मार दें? किसने हक दिया कि आप जाके कपड़े उतार के फेंक दें? किसी भी माशरे में ऐसा नहीं होता। सही और गलत की पहचान करें। जो लोग इकरारुल हसन को गालियां दे रहे हैं, मैं बैठ के सोच रही हूँ कि यार किस तरह से हम गालियां दे रहे हैं कि उसने उस लड़की के सर पे हाथ रखा, वो लड़की छोड़ दे, उसने क्या किया, गलती है नहीं है, जिन्होंने गुनाह किए उनके गुनाह को क्यों ढक रहे हैं हम? हम लोग जो सपोर्ट कर रहे हैं उन 400 दरिंदों को, हम जो 4 लाख 10 लाख 15 लाख सपोर्ट कर रहे हैं उन 400 लोगों को, उसकी वजह से मजीद 400 लोगों की हिम्मत बढ़ेगी और वो किसी भी लड़की को, वो लड़की आपकी माँ बहन बेटी भी हो सकती है, वो लड़की मैं भी हो सकती हूँ, वो लड़की कोई भी हो सकती है, वो हम लोगों के साथ भी ये दरिंदगी कर सकते हैं। ये औरत बोल रही है नहीं, ये औरत चीख रही है, आप कैसे किसी के कपड़े फाड़ सकते हैं? अगर आप यहाँ पर इमेजिन करें, हम जाके स्टेज ड्रामे तो बहुत ज़्यादा जाके देखते हैं, वहाँ पे लोग कपड़े भी अजीब पहनते हैं। आप क्या वहाँ पर अगर आपको इजाज़त मिले तो आप उनके कपड़े फाड़ना शुरू कर दें? अगर हम इन 400 दरिंदों की गर्दनों में नुकेल नहीं डालेंगे तो डेफिनेटली इनके हाथ हम तक पहुंचेंगे और मज़ीद 400 लोगों की हिम्मत बनेगी कि वो पकड़कर हम लोगों के कपड़े भी इस तरह फाड़ें। मैं सोच रही हूँ कि मेरे कपड़े इस तरह से फाड़े जा रहे हैं। एक दफ़ा सोच के, इंसान होने के नाते सोचें कि विक्टिम ब्लेमिंग करना छोड़ दें और ये सोचें कि इस लड़की के साथ इन 400 दरिंदों ने क्या किया और हम सपोर्ट करके इन 400 दरिंदों को ज़मीन से आसमान पे बिठा रहे हैं, हम उनको हीरो बना रहे हैं। हम उनको हीरो क्यों बना रहे हैं? ये हीरो नहीं है, ये है हमारे मुल्क के असल धब्बे, ये है वो दरिंदे जिनकी वजह से हमारे मुल्क की बदनामी हो रही है, ये है वो जानवर जिनके अगर हमने इनकी नुकेल ना डाली इनके घरों में, इन दरिंदों को ना रोका तो ये 400 की तादाद कितनी ज़्यादा तादाद बन जाएगी, फिर हम में से कोई भी महफूज नहीं होगा। सिर्फ एक बार अपने आप को रख के सोचें कि अगर ये सब कुछ हमारे साथ हो रहा है तो हम किस तरह से रिएक्ट करेंगे। पूरा का पूरा माशरा आपके खिलाफ जाएगा सिर्फ इस वजह से कि वो टिकटॉकर है, सिर्फ इस वजह से। इंसान क्यों नहीं समझते हम किसी भी इंसान को। इस वीडियो के बाद मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं है। खुदा के वास्ते, खुदा के वास्ते सही और गलत की पहचान करना सीखें।